धोरण छ, प्रक्रण छ, मौर्य योग, चंद्रगुप्त अने समराट अशोग रविवार हवा थी सोसाइटी ना सौव बालको मैदान मा क्रिकेट रमवा भेगा थाया भव्याने जल्पे टीम पाड़ी बैटिंग के बॉलिंग नक्की करवा माटे सिक्को उचाड़ेो जल्प बोल्यो, किंग सिक्को हवा माथी नीचे जमीन पर पड़ेो किंग पड़ेो, एटले जल्पे बैटिंग मांगी बाजुमा उभेलो हेतांश बोली उठ्यो सिक्का पर आपेली आ सीनी आकृती क्या ते लिदी हशे भव्याए तेने समझाव्यो सार्नाथ ना विशाल स्थंब पर आ सीनी आकृती स्थापित करवामा आवेली छे आ स्थंब ने मौर्यवंशना सम्राट अशोक द्वारा निर्मान करवामा आव्योहतो भारते तेने राश्रिय प्रतीक तरीके स्विकारेल छे मौर्य वन्ष स्थापक अने शासक 1. चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वन्ष ना स्थापक 22. पूर्वे 321 थी 227 बालपणमा राजा राजानी रमत्रम्ता चंद्रगुप्त नो हीर पार्खीने प्रक्ष शीला ना कौटिल्य गोत्रणा आचार्य विश्णु गुप्थे इटली कि चानक्य प्रक्ष शीला लई जय तेने शस्त्र अने शास्त्रोंनी तालीम आपी चानक्यनी तालीमनी मदद अने मार्ग दर्शन थी चंद्रगुप्त मौर्य इस्वी सेन पूर्वे 321 मा नंद वंश ना अंतिम सम्राड धननंद ने हरावी ने मघद नी गादी सम्भाली, मौर्य वंश नी स्थापना करी चानक्यनी राजनीती अने वहिवट अंगिनी कुषळतानो सम्पुर्ण लाब चंद्र गुप्तने मलेओ चानक्य द्वारा लखाएला अर्थे शास्तर नामना ग्रंथ माथी ते समयनी राजकिय आर्थिक अने सामाजिक जीवननी माहिती मली रहे छे चंद्र गुप्तनी तमाम सिध्धियों मा चानक्यना मुझसुदी गिरीवाला मार्ग दर्शने घणों महत्वनों भाग भजवियो हतो ग्रीक राजा सेल्युक्स निकोतर ने हरावीने चंद्र गुप्ते चार प्रदेशों काबुल, कंधार, हेराद औने बलुचिस्तान जीत्या हता चंद्र गुप्त नी बाहदूरी थी प्रभावित्थाई सेल्युक से पोतानी पुत्री हेलेनाने चंद्र गुप्त साथे परणावी अने पोताना राजदूद मेगेस्थनिस ने तेना दर्बारमा मोकलेओ पाटली पुत्रमा रोकाण दर्म्यान मेगेस्थनिसे लखेल पुस्तक इंडीका माथी मगत सामराज्यना पाटनगर अने एना वैवट विशेनी अगत्यनी अने आधार भूत जानकारी मले छे राज्य विस्तार एनी सत्ता हती सवराश्रमा पण तेनू शासन होवानू तथा पुष्य गुप्त नामना वैश्य अमात्यने त्याना राश्रिय एटलेके राज्य पाल तरीके निम्या होवानू आधारोमा जणावेल छे सवराश्रमा आवेल गिरी नगर जुना गड़ना गिरनार परवत्माथी निकडती नदियो पर बंध बांधीने पुष्य गुप्ते सुदर्शन तलावनू निर्मान करावियू हतूं दक्षिन भारत ना कोंकन, करनाटक, महराश्र वगेरे प्रदेशो पन मगद सामराज्य नो एक भाग हता। वाईव्य मा छेक पश्चिम गांधार, अफगानस्तान सुदीना प्रदेशो पन चंद्रगुप्तनी सत्ता हे ठड़ हता। आम समगर भारत पर मौर्य सामराज्य नी सार्व भोम सत्ता प्रवर्तती हती। जानवाजेवूं। राजदूत एलची। एक राज्यनो बीजाराज्यमा मोकलवामा आवतो प्रतिनी धी। भारत मा आवेल अन्य देशो नी एलची कचेरियों ना कार्यविशे तमारा शिक्षक पासे थी जानकारी मिढवो। चं मुनी भद्र बाहु साथे मैसूर हाल करनाटक ना श्रवन बेल गोडामा वितावयो हतो। इस वीसन पुर्वे 277 मा ते मृत्यू पाम्यो। चंद्रगुप्ते 24 वर्ष राज्य करियानू अने 4 वर्षों मा तेने जैन धर्म अपनाव्यानी वाद जैन पुराणों मा थी मल आवे छे। भारतमा मौर्य वंचनी स्थापा मा पहलानों इतिहास आध्य इतिहास तरीके उलखवा Mans आवे छे। बहुर्या वंचनी स्थापनानी चोक्कस अने आधारभूत माहिती विविद स्त्रोतों मा थी मली रहेछे। चंद्र गुप्त मौर्य द्वारा विश्णु गुप्त चानक्यानी मदथी स्थाप्पामा आवेलू मौर्य सामराज्य भारतनू प्रथम एतिहासिक सामराज्य कहवाये छे मौर्य वंचनी जानकारी मिलव्वाना स्त्रोत क्रम, कृती, लेखक एक, अर्थशास्त्र, आचार्य विश्णु गुप्त चानक्या, काउटिल्य, बै, इंडीका, मेगस्थनिस, त्राण, दीप वंश अने महावंश, बौध ग्रंथो, सिलोन, चार, मुद्रा राक्षस, नाटक, विशाक दत्, आउप्रांध, मौर्य सम्राटोय कोत्रावेल श स्थांब लेखो, गुफा लेखो, स्तूपो, अने विहारों वगेरे माथी पण, एतिहासिक महीती प्राप्त थाये छे विचारो, वर्तमान समय मां तमारे कोई व्यक्ती, वस्तु, किस्थल विशे महीती मिढव्वी होय, तो तमें के विरीते मिढवो छो? ग्रांड ट्रंक रोड, जी टी आर, एशिया खंड नो सव थी जुनो अने लांबो मुख्य रोड छे, आ रोड नो निर्मान सव प्रथम चंद्रगुप्त मौर्यना समय मां थायू हतू, ते तामर लिपित थाई ने तक्षशीला अने तक्षशीला थी मध्य एशिया ने ज अन्धार सुधी आ रोड विस्तरेलो हतो, शेर्षा शूरी ए ओताना शासनकाल मां आ रोड नू पुन्ह निर्मान करावियू हतू, अंग्रेज शासनकाल दर्म्यान डेल हाउजी ए कौलकत्ता थी पेशावर सुधी आ रोड नू पुन्ह निर्मान करावियू हतू, वर्तम इस्विजन पुर्वे बसो तौत्तेर। चंद्रगुप्त ना अवसान बाद तेनो पुत्र बिंदुसार मगद नी गादिये आवयो। पिता चंद्रगुप्त तरफ्थी वार्सामा मलेलू विशाल सामराज्य यथावत टकावी राखी तेनी भेट पुत्र अशोक ने आपी एज बिंदुसार नी मोटामा मोटी सिध्धी गणाय छे। अने राजकुमार अशोक नी अवंतीना राष्ट्रिय राज्यपाल तरीके निमणुक थै हती। सुशेमना समयमा तक्षशीलामा थैल बढ़वाने नियंत्रित करवामा ते निश्वळ रहयो। जारे अशोके आ कार्य सफलता पुर्वक पार पाड़ी बढ़वो दबावी दिधो। बिंदुसारे तेना शासन कालमा कोई नवो प्रदेश जीत्यों न हतो। परंतु ग्रीक राज्यों साथेना मैतरी भर्या संबंधों जाल्वी राख्या हता। तेने मगदनी गादी पर लगभग 25 वर् 32 पिता बिंदुसारना मृत्युपची मोटा भाई सुशिम अने बीजा सावका भाईयों साथे थायला संघर्षने कारणे गादी आव्याना चार वर्ष बाद राजधानी पाटली पुत्रमा अशोक नो राज्याभिशेक थायो हतो। राज्याभिशेक थाया बाद अशोक पिता तरफ थी वार्सामा मलेल राज्य विस्तारमा वधारों करयो। तेना शीला लेकमा जनाव्या मुझब तेनू सामराज्य वाईव्य सरहदे आवेला कंधहार अने पेशावर्थी उत्तरभारतमा नेपाल सुधी। दक्षिने मैसुर हालनू करनाटक सुधी। पश्च पुर्वमा मगद हालनू बिहार, कलिंग हालनू ओडिशा सुधी फैलायलू हतु। कलिंगनू युद अने अशोकनू रदय परिवर्तन। मगदनी पाडोशमा आवेल कलिंग हालनू ओडिशा नंद राजाओना समयमा मगद सामराज्य नोज एक भाग हतु। परंतु मौर परिय शासननी स्थापना समय ते स्वतंत्र थाई गयलू। कलिंगने फरिथी मगद सामराज्य नोज भाग बनाववानी महत्व कांग्षा राखनार अशोके राज्य पिशेक पचीना आठमा वर्षे इटले के इसवीशन पूर्वे 261 कलिंगना राजा जयंत सामे युद जाहेर करियू। आ युद मा अशोकनो विजय थयो। युद मा विजय मेढवया बाद युद भूमी औने नगरमा फरता अशोके बद्धेच दुख औने शोकनो वातावरन जोयू। युद मा थयल खुवारी औने स्त्रियो बालकोने रडता जोयने तलिंग पर मेढवेली जीतनो आनंद ओसरी गयो। अशोकना मन्नी शांती हणाई गयी। युद मा थयली खुवारी ने कारणे अशोकना रदय मा भारे संताप अने पश्चातापनी लागणी जन्मी। युद नी निरर्थकता समझाई जवाने कारणे कलिंगनो युद तेना जीवननो अंतिम बहुद साधु उप गुप्तना उपदेश थी तेने शस्त्रोंनो त्याक करी शास्त्रोंनो शरण लिधु। बहुद धर्मंगी कार करी अशोक राज द्वारी पुरुष्मा थी धर्मानो रागी अशोक बनी गयो। अशोक पहलो एवो शासक हतो जेने शीला लेखो द्व ब्राम्मी लीपी आदोनेक भारतनी मुट्टा भागनी लीपियो ब्राम्मी लीपि माथी विक्सी छे। अहीं तमे अ अक्षर जुदी-जुदी लीपियो मा जोई शको छो। कलींगना युदनू वर्णन करतो अशोकनो शीला लेख। कलींगना युदनू वर्णन करता अशोक पोताना कलींगना शीला लेखमा लखावियों छे। के राजा बन्याना आठ वर्ष पची मै कलींग पर विज्य Legalबवीं। लगभग डोड लाख लोको क्याइत कराया, एक लाख थी वधू लोको मार्या गया, एना थी मने अपार दुख थयूं छे, जे लोको पोताना सगा संबंधियों अने मित्रोंने खूब चाहे छे, तथा पोताना दासों अने ब्रुतकों प्रत्य दयावान होई छे, ते पण य धम्म पालन करवानों अने अन्या लोको ने तेनो उपदेश आपवानों निश्चाय करेओ छे, हुँ मानू छू के धम्मना माध्यम थी लोकोना दिल जित्वा, ए जबर जस्ती थी विजय मिळववा करतां वधारे सारूं छे, हुँआ अभिलेक भविश्य माटेक रुपे कोतरावी रयोचु, के मारा पची मारा पुत्रो अने पवत्रो पन युद न करे, धम्मनो फैलावो केविरिते करीशकाय, ते अंगे तेमणे विचारवों जोईए, धम्म संस्कृत शब्द धरमनों प्राकृत रूप छे, विचारों, कलिंगना युद पची अशोक ना विचारों मा शूं परिवर्त नाव्यूं? गुजरात ना जुनागण मा गिर्नार परवत तरफ दामोदर कुंड जता अशोक नो शीला लेक मड़ी आवेल छे, जे प्राकृत भाष्यामा लखायेल छे अशीला लेक मां त्रण राजवियों ना लेक हो छे, आ लेक राजा महक्षत्रप रूद्र दामानो लेक छे, आ लेक मां मौरिय राजा चंद्रगुप्त ना राष्य पुष्य गुप्त द्वारा निर्मान करवामा आवेल सुदर्शन तड़ा, एटले के जडाश्य अने अशोक ना राष्य यवन राजद्वारा सी चाई माटे तेमाथी नहरो काडवानी विगतो आपवामा आवेल छे, जेस थड़ोय अशोक ना शीला लेको मलया चे, तेनी वधु माहिती माटे नक्षो 6.2 नो अभ्यास करवो, विचारो, नक्षानो अभ्यास करी तमारा शिक शकनी मदद थी, नीचे ना प्रश्णों ना जवाब तमारी नोटबुक मा लखो, अशोक ना शीला लेको क्या थी मली आव्या चे, आस थालो वर्तमान समय मां क्या आवेला चे, तेशोधो, धर्म प्रचारक तरीके अशोक, अशोके देश भर्मा आवेला बाओद तिर्थ धामोनी यात्रा करी, यात्रा दर्म्यान बौध धर्मनो प्रचार करेओ, अशोके गौतम बुधना उपदेशोमा थी प्रेणा मिलदी, ओतानी प्रजाने धम्मनो मार्ग बताववा, ओताना सामराज्यमा ठेर ठेर शिला लेको, अने संभा लेको कोत्राव्या, ते समयनी स अमस्यावनो उके लाववा, अशोके राज्यमा धर्म खातानी रचना करी, अखाताना उपरी तरीके निमायल धम्म महमात्र, नामना अधिकारी ये, प्रजामा बौध धर्मनो प्रचार करी, तेमनो नैतिक धुरण उचु लाववानू कार्य करवानू हतु, अशोके अज्यमा शिकार करवा पर प्रतिबंद फर्मावी, पशुओनी हिंसा बंद करावी, तेने गौतम बुध ना प्रेम, दया, करुणा, अहिंसा, सदाचार, अनुकंपा जेवा सिध्धान्तों ना प्रचार पर भार मुक्यो, उपदेशनी साथे साथे केटलीक लोकोपयोग वातो पण शीला लेखो मा कोतरावी, अशोक नो प्रजा जोग संदेश, एक, माता पितानी आग्न्यानु पालन करवू, बै, वडिलोनो आदर करवो, त्रण, पशुओनो वध न करवो, चार, बने तेटलो ओछो खर्च करवो, पांच, गुरुनी सेवा करवी, छ, स्त्रि अने नोकरो प्रत्य, मायाळू वर्तन राखवू, साथ, भ्रामणों अने श्रमणों ने दान आपवू, आट, अन्या धमना मुख्य सिध्धान्तों समझवानों प्रयत्न करी, तेनों आदर करवो, प्रवृत्ति, अश्योक ना प्रजा जोग संदेश मा आपवामा आवेल विगतों मा थी, कई विगतों वर्तमान समय मा प्रासंगिक छे? सरकार विविध्योजनाओ, नियमों, सुधारा वगेरिनी माहिती, लोकोंने कया-कया माध्यमों द्वारा आपे छे? अश्योके इस विशन पुर्वे बसो एककामवन मा पाटली पुत्रमा मोगली पुत्त, तिश्य, तिसान, अध्यक्ष पदे त्रीजी बौध परिशत बोलावी. आ परिशतनों मुख्य हेतु बौध धर्ममा उभा थायला मत मतांतरों दूर करी धार्मिक एकता स्थापपा अश्योके भारतना कश्मीर, गांधार, चोल, पांडिय औने केरण राज्यों मा बौध धर्मनों प्रचार करियो हतो। आम अशोके पोताना शासंदर म्यान बौध धर्मने राज्या श्रय आपयो। अशोके धर्मप्रचार उप्रांद प्रजा कल्याणना कार्योपन कर्या हता। अमराज्यनू निर्मान करियों। महत्वक आंग्षा पूरी करवा कलिंग पर चड़ाई करी। युद मा थैल खुवारी जोई तेनू रदय परिवर्तन थता। ते बौध धर्मनों प्रचारक अने उपदेशक बनी गयो। धर्म प्रचारते विदेशों मा थायला प्रचारक मंडलों ए त्यां भारतिय संस्कृतिनी सुवास्वैलावी। अशोक ना गुणों अने तेना कार्योंने लिधे ते इतिहास मा महान राजवी तरीके स्थान धरावे छे। इसवी संपूर्वे 232 मा समराट अशोक नू अवसान थायों। तेने चत्रिस वर्ष शासन करियों। मौर्य युग नू वहिवटी तंत्र। चंद्रगुप्त मौर्य ए विशाल सामराजयनू निर्मान करियों। तेनो विस्तार समराट अशोके करियों। विशाल मौर्य सामराजयना विभाग पाड़ी तेनो सूव्यवस्थित वैवट्चा लाव्वा माटेनू आयोजन। चंद्रगुप्त ना मुख्य मंत्री अने प्रखर राजनेतिग्य विश्णुगुप्त चानक्य एटले के कौटिल्य द्वारा करवामा आवियों हतू। आ समय मा वैवटी तंत्रना त्रण विभागो एटले के अंगो हता। केंद्रिय, प्रांतिय, प्रादेशिक इटले के स्थानिक। A. केंद्रिय वहिवटी तंत्र समराट, राजा, शासन व्यवस्थामा केंद्रस्थाने हतो ते सामराजयनों वहिवटी, लशकरी अने न्याय तंत्रनों वडो हतो तेनु पद वंश परंपरागत हतु पाटली पुत्र अने तेनी आजुबाजुनों प्रदेश समराटना सिध्धा अंकुष हे ठढ़ातो ते मंत्रियों अने उच अधिकारियोंनी मदथी वहिवट चलावतो चानक्य कउटिल्यये कुल अढ़ार खाताओ दर्शाव्या छे जे माथी मुख्य खाताओ अने तेना उपरी वडा नीचे मुझब छे ख्रम खातू विभाग उपरी वडा 1. खेती विभाग सिता अध्यक्ष 2. लशकर खातू सेनानी 3. न्याई खातू प्रदेश्त्री मुख्य नायाधीश 4. व्यापार खातू 5. दफ्तर मंडल अक्षपटल रेकोड खातू महा अक्षपटल 6. मुद्रा पासपोर्ट खातू मुद्रा अध्यक्ष 2. प्रांतिय वहिवटी तंत्र विशाळ मौर्य सामराजय ने वहिवटी सरलता खातर 5 विभाग मा वेजवामा आवियू हतू 6. प्रांत मंडल विभाग ना वड़ा तरीके राज्यपाल राश्विय हतो 7. आपद पर मोटे भागे राजकुमारों नी निम्डुक करवामा आवती 8. प्रांत मा शांति व्यवस्थानी जालवनी करवी 9. करवेरा उग्राव्वा राजाना आदेशोनों पालन कराव्वूं अने प्रांत मा बनता बनावोनी सम्राड इटलेके केंद्रने सतत वाकेफ राखवानू हतूं 9. प्रादेशिक स्थानिक वैवटी तंत्र वैवटी सरणता माटे कोई पन प्रांतने आहार जिल्ला स्थानिय औने आहार ने प्रदेश संग्रहन तालुकामा वेंच्वामा आवतो आहार नो अधिकारी राजुक आहारपती के स्थानिक औने प्रदेश नो अधिकारी प्रादेशिक गोप कहवातो वहिवटी तंत्रनों नानाम नानु एकम ग्राम हतुँ तेनो उप्री ग्रामिन कहवातो गामना चुटायला सभ्योनी समितीनी मदथी ग्रामीन ग्रामनों वहिवट चलावतो समराट अशोकना उत्राधिकारियो तथा मौर्य वन्षनु पतन सम्राट अशोगना मृत्युबा तेना उत्राधिकारियों विशे ब्राम्मन, जैन अने बौध ग्रंथों मा थी जुदी-जुदी महिती मले छे कुराणों मा अपेल महिती मुझब मौर्य वन्ष मा थाई गयल कुल नव के दस राजावे, कुल मली 117 स्वर्ष शासन कर्यूं हतुं बौध ग्रंथों मा जणाव्या मुझब अशोग पची अनुक्रमे, कुणाल, संप्रती, शाली सुक, जैलोक, दश्रत, देव वर्मा, शत धन्वा अने बुरुद्रत राजाओ थाई गया मौर्य वंशन अन्तिम राजा, बुरुद्रत ना निर्बळ शासन नो लाबलई, तेना सेनापती, पुष्य मित्र शुंगे, लश्करी कवाया जोवाना बहने, बोलावी तेनी हत्या करी आम इस विसन पुर्वे एकसो पंश्याशी मा, पुष्य मित्र शुंगे, मगदनी गादी पर शुंग वंशनी स्थापना करी, मौर्य वंशनों अन्तानेयों